हालो गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम टू माइन यू ब्लाग वीडियो पर और आप लोग कैसे हैं मैं आशा करता हूं कि आप लोग सब ठीक होंगे और खुश होंगे तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो में मैं आप लोग को कुछ हमारे गाओं के आम आदमी का नजारा दि करते हैं अपना गाओं का आम आदमी सब क्या कर रहें तो फ्रेंट्स चलिए अप लोग को लेके चलता हूं इस बडियों से देखिए अभी मॉनिंग हुआ है और मैं अभी अपने घर के बाहर में हूं और अपने बगल में ही हूं ज्यादा दोस नहीं हूं तो चलिए मैं अ हमारे गाओं के आम आदमी सब क्या कर रहे हैं और मैं देखिए दोस्तों अप लोग को वीडियो बना कर अपना वीडियो सेयर करने के लिए मैं बना रहे हैं तो चलिए दोस्तों मैं दिखा रहा हूं हमारे गाओं के लोग क्या कर रहे हैं अपने खेतों में तो चलिए अप अब की कमे जरा है हर चीज खास है अब है जो है वह समा है तुम्रे सकी तो रबा है तो फ्रेंट्स देख रहे हैं अभी इधर उतना बारिश नहीं होने के कारण से हमारे खेतों में अभी पूरा खाली नजर आ रहा है और जिदर जिदर हमारे खेत में पानी लगा हुआ है, उधर हमारे की संसब अपना खेत त्यारी करने में लगे हुए हैं, तो चलिए मैं दिखाता हूं देखिए, अब लोग वीडियो में खुद देखते होंगे, देखिए जिदर जिदर बारिश या पानी है दोस्तों खेत म अधर सब अपने अपने खेतों में खेत त्यारि करने के लिए हल चला रहे हैं और इधर दोस्तो आभी पानी नहीं होने के कारण से अभी इधर का किसान सब आभी नहीं करने में तेयारी। क्योंकि खेट त्यार करने के लिए पानी प्याओसकता बहुत ही जुरूरी होता है दोस्तो तब ही हमारा खेट त्यार हो सकता है तो देख्य कि अप लोग वीडियो में खुद देख रहे हैं मैं कि जिधर जिधर पानी लगा हुआ उदर किसान लोग अपना खेत का त्यारी कर रहे हैं और हाल भी चला रहे हैं और दोस्तो यह सामने वाला जो है न यह पीड के बगल में जो दिख रहा है बड़ा सा खेत वो मेरा खेत है लेकिन वहां भी पानी नहीं है दोस्तों तो हम लोग का इंतिजार है तो दोस्तों देख लिए हमारा गाउं के आमाद में क्या कर रहे हैं सो तो परिंच तो परिंच आप वीडियो पर देख लिए कि हमारे गाउं के लोग क्या कर रहे हैं मैं क्या कर रहा हूं यहां पर दोस्तों यहीं है कि अभी तो इतना बारश नहीं हुआ है इसलिए जिदर जिदर बारश भारश क्या जिदर जिदर खेतों में पानी रुका हुआ है उनलोग सब अपना खेट त्यार कर Custom और जिदर बारश कि पानी नहीं रुका हैं खेतों में उदर अभी नहीं कर रहें त्यारी तो दोस्तों अप लोग बताःए गाव या सहर तरफ बारिश हो रहा है यहा नहीं हो रहा और रपा इसाट हुआ है यह नहीं हम आप पमने का दिन है इसलिए मैं पुछ रहा हूं उन B लोग कॉमेंट्स बॉक्स में जाकर बताईएगा कि अपना गाओं ये शहर तरफ बारिस हुआ है या नहीं हुआ है तो गैस चलिए अभी और कुछ अपना गार का बारे में दिखा रहे हैं दोस्तो पता नहीं इस बर क्या होगा दोस्तो यहां अभी सावन भी आधा पार हो रहा है और अभी तक बारे सच्छी से नहीं हुआ है और हमारे खेतों में पूरा खाली पड़ा हुआ है पहले तो सावन आते ही हमारा पूरा कंप्लीट होने का सिच्वेशन में रहता था लेकिन अब हमारे खेत में पूरा खाली ही नजर आ रहा दोस्तों पता नहीं भगवान क्या करेंगे हम लोग को अब उपर वाला कही अच्छा से हम लोग रहेंगे और बारिष होगा तभी तो हमारे खेत में खेतों में धान का अर्याली दिखाई देगा तो फ्रेंट्स चलिए मैं अप लोग को अपना घर का थोड़ा ना जारा दिखा देते हूं तो फ्रेंट्स चलिए मैं अपना घार का थोड़ा सा मॉर्निंग वार्क का बारे में दिखा देते हैं हमारे घर में सुपदी बन रहे हमारे लिए और दोस्तो हमारे घर के अंदर में किचन रूम नहीं होने के कारण से हम लोग बाहर में ही खाना उना बनाते हैं और उसके बाद अंदर ले जाता है तो फ्रेंड्स यह हमारे घर का बगल करना जा रहा है और देख सकते हैं अभी हम लोग का सब्जी बन रहा है तो देखते हैं क्या सब्जी बन रहा है चलिया अप लोग को भी दिखा देते थोड़ा तो गाइस यह पता नहीं देखने स्टों नहीं मालूम चड़ा है क्या सब् जो भी है हम लोग इस जो भी है यह हम लोग का सब्जी है इसे से ही हम लोग को खाना पड़ेगा खाना तो फ्रेंट्स वीडियो ज्यादा नहीं लंबा करेंगे और अप लोग से अलविदा लेंकर अपना काम करेंगे तो फ्रेंट्स अगर ये वीडियो आप लोग को देख कर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट्स शेर और सब्सक्राइब जरूर कर देजेगा फ्रेंट्स क्योंकि बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाने के लिए और एक एक इमती टाइम निकल कर वीडियो शूट करते हैं उसके लिए तो आप लोग को एक लाइक कमेंट्स और सेर और सब्सक्राइब करना बनता है दोस्तों तो इसी तरह हमारे चैनल को सपोर्ट बना के रखिए तक कि हम अप लोग को डेली नय नय वीडियो ब्लाव बना कर आप लोग को सेर करते रहे तो फ्रेंट्स चलिए आप लोग से अब मैं विदा लेने का टाइम आ गया हूँ और मैं अप इस वीडियो को एंड करेंगे तो दोस्तों हंत करते करते मैं एक अप लोग से अनुरोध करता हूँ कि जितने भी हमारे वीडियो को देखते हैं हमारा वीडियो देखकर एक ला जैर करते रहेंगे तो चलिए दोस्तों जादा वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं अपना वनी को यहीं पिराम देता हूँ तब तक अप लोग खुश रहें मस्त रहें और स्वस्त रहें जैन जै वारत